नमस्कार साथियों, सबसे पहले तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पे आपको बीपीएससी से रिलेटेड सारे अपडेट्स सबसे पहले मिलेंगे। अभी-अभी माननीय अध्यक्ष महोदय श्री अतुल प्रसाद जी ने, जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं, इन्होंने एक ट्वीट किया है। बहुत ही गंभीर ट्वीट है और बहुत ही गंभीर समस्या के ऊपर इन्होंने बात की है। It has been found in the scrutiny of TRE DV that many candidates had submitted wrong certificates and didn't produce correct certificates during DV. This shows it was rather deliberate. This may or may not be a reason to stall DV, but it's sure its consequences shall be severe. तो इनका कहना है कि ये देखा जा रहा है कि टीआरई का जो डीवी हुआ था, यानी teachers recruitment examination nine tenth और इलेवन ट्वेल्थ, आप सभी ने जो डीवी देखा होगा जो आपके ज़िले के डीआरसीसी में हुआ है, इसमें ये देखा जा रहा है कि बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने गलत डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड कर दिए हैं। और ये ऐसा देखा जा रहा है कि ये डीवी को रोकने के लिए उन्होंने किया है, क्योंकि ये जानबूझकर किया गया काम है। तो अगर ऐसा उन्होंने किया है और गलत सर्टिफिकेट्स उन्होंने अगर अपलोड किए हैं तो ये परिणाम उनके लिए ठीक नहीं होगा, यानी दंडात्मक कार्रवाई करने की भी बात की जा रही है। तो इससे तो ये समझ में आता है कि मिस्टर अतुल प्रसाद जी जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं वो काफ़ी सजग हैं, हर एक चीज़ों पे उनका ध्यान है, हर एक पहलू पे उनका ध्यान है। तो जो धांधली हो रही है, धांधली पे भी ध्यान है। तो जो बच्चे परेशान हैं कि धांधली से किसी का जॉब लग जाएगा, कोई गलत सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करके नौकरी ले लेगा, तो ऐसा नहीं है। उन सभी के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई का आदेश जो है वो माननीय अध्यक्ष महोदय ने दिया है और इसका आश्वासन भी वो दे रहे हैं इस ट्वीट के माध्यम से। चैनल के साथ बने रहिए, कोई भी नई अपडेट होगी आप सभी को बताई जाएगी।